दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर और स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप quick points, organisation, special day, MCQ day, news of the day और पीवाईक्यूज कवर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affairs. और Telegram channel Aman sir wifistudy आप एक बार सर्च कर लेना सो that कि आप इस टेलीग्राम में जुड़ पाएँ और PDF और लिंक्स ले पाएँ। सुबह छः बजे ये वीडियो आपके World Affairs के वीडियो सेक्शन में आ जाती है, रेगुलर देखिए। चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं क्योंकि आज इंपॉर्टेंट डे है, नेशनल स्पोर्ट्स डे उनतीस अगस्त, तो इसके बारे में पता होना चाहिए। मेजर ध्यानचंद जी जिनके नाम पर अब भारत खेल रत्न का भी नाम बदल गया, तो क्वेश्चन आ सकता है कि बर्थडे ऑफ ध्यानचंद ऑब्जर्व किया जाता है। आप सभी जानते हैं हॉकी के प्लेयर हैं, तो नेशनल स्पोर्ट्स डे या फिर राष्ट्रीय खेल दिवस जो है उनतीस अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। आज के क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से हैं जिन्होंने हाल फिलहाल में रिनोवेटेड कॉम्प्लेक्स जलियांवाला बाग मेमोरियल जो है इसे इनॉग्रेट किया है? तो 28 अगस्त को इनॉग्रेट किया। इसको वैसे पहले इनॉग्रेट करना था, मैं पूरी डिटेल बताता हूँ। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नरेंद्र मोदी जी ने इसे इनॉग्रेट किया है, ठीक है। इसको पहले इनॉग्रेट करना था डेफिनेटली ऑन the date जिस दिन जलियांवाला बाग का इंसिडेंस हुआ था, तेरह अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन में ये इंसिडेंस हुआ था। तो जो डेट चुनी गई थी तेरह अप्रैल की चुनी गई थी, जब 102 ईयर जो है इसके मैसेकर के पूरे होने थे, जिसमें 379 people around they lost their life. तो लेकिन पोस्टपोन किया गया कोविड नाइन्टीन की वजह से, है ना। तो हाल फिलहाल में 28 तारीख को ये अब इनॉग्रेट किया गया। बदलाव कुछ इस तरीके के हैं, आप देख सकते हैं, ये पहले का और ये अभी का, ठीक है। ये बदलाव कुछ देखने को मिले इसमें और बहुत सारी चीज़ें ऐड की गई हैं। बस आप इतना ध्यान रखिए कि ये मैसेकर हुआ कब था, ठीक है, बैसाखी के फेस्टिवल के समय में ऑन साइट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। किनको हाल फिलहाल में चेयरपर्सन अपॉइंट किया है स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का? अब किन्हें अपॉइंट किया गया? एक मनसुख मांडविया जी इधर लिखा हुआ है, आप सभी जानते हैं कि मनसुख मांडविया जी कौन है, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं श्री मनसुख मांडविया जी। तो इनको हाल फिलहाल में चेयरपर्सन घोषित किया गया है स्टॉप टीबी पार्टनरशिप प्रोग्राम का। अब ये स्टॉप टीबी पार्टनरशिप प्रोग्राम है क्या? पहली बात तो टीबी को रोकने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए वर्ल्ड सोसाइटी जितनी भी है, ठीक है, all over the world target है बीस तीस का, लेकिन इंडिया का टारगेट है, इंडिया की कमिटमेंट है, इंडिया के प्रधानमंत्री जी की कमिटमेंट है कि इंडिया बीस पच्चीस तक, ठीक है, टीबी को इंडिया में ख़त्म कर देगा। तो अब मनसुख मांडविया जी जो इसके चेयरपर्सन बनाए, तो इन्होंने भी ये चीज़ कहा है कि हम इस कमिटमेंट को अचीव जरूर करेंगे डेफिनेटली। मैं इसके साथ एक दो डिटेल और बताना चाहूँगा कि डॉक्टर लुकिया डितू जो हैं ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं स्टॉप टीबी पार्टनरशिप प्रोग्राम के, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और एक इसके जो बोर्ड के वाइस चेयरमैन मिस्टर ऑस्टिन एरिजिन, मतलब इनको अपॉइंट कर दिया गया है। अब ये जो है ना टेक ओवर करेंगे as a vice chairman from first January बीस बाईस, ठीक है, तीन साल के पीरियड के लिए। तो तीन पोस्ट हैं जिसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है टीवी पार्टनरशिप बोर्ड से संबंधित। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्पेशलाइज्ड कोर्ट जो है मनी लॉन्ड्रिंग के लिए एस्टेब्लिश किए गए कौन सी मिडल ईस्ट सिटी में? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर कानून को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, तो दुबई इसका आंसर है। मनी लॉन्ड्रिंग के लिए स्पेशली कोड बनाए गए, आप इधर एक इमेज भी देख सकते हैं इससे संबंधित। तो दुबई ने हाल फिलहाल में, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस को डायरेक्टली देखने के लिए पूरा एक कोर्ट बना दिया है। फास्ट ट्रैक कोर्ट होगा डेफिनेटली, है ना, first instance and court of appeal ये जो है होगा, ठीक है। इसकी एस्टेब्लिशमेंट किसके द्वारा की गई? By the law of directive issued by, directive मतलब उन्होंने अनाउंस करके ही बोल दिया, शेख मोहम्मद बिन रशीद जो कि vice president prime minister UAE ruler of Dubai ये जो है, ठीक है, इनके द्वारा अनाउंस किया गया। डेफिनेटली मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो है ये एक्ट्स जो हैं इनको और अच्छे तरीके से यहाँ पर क्या है, ठीक है, इम्प्लीमेंट किया जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। नेशनल थॉट डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है, इसमें हमें बस बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन फिर भी मे बी वन परसेंट चांस अगर आपको क्वेश्चन पूछ ले कि नेशनल थॉट डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, तो अट्ठाईस अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। इसमें बहुत कॉमन सी बात है कि हमें दूसरों की, लोगों की या फिर ईच अदर्स जो है ना, एक दूसरे की वैल्यूज़ जो है उसका ध्यान रखना चाहिए, थॉट्स का ध्यान रखना चाहिए। ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो बस यही है कि आप अट्ठाईस अगस्त याद रखें, नेशनल थॉटफुल डे इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन वैसे, ठीक है, अगर डेट पूछी जाए डायरेक्ट, है ना। चलिए, name the MD and CEO of UCO bank who has been reappointed. देखिए हाल फिलहाल में जो अपॉइंटमेंट कमेटी है ना, इन्होंने बहुत सारे एमडी और सीईओ जो हैं उनकी उनको रीअपॉइंट कर दिया है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक या दो, बहुत सारों को रीअपॉइंट किया है। मैं बहुत इंपॉर्टेंट वन करा रहा हूँ, जैसे यूको बैंक जो है इसके हेडक्वार्टर कोलकाता में है, और किनको रीअपॉइंट किया गया है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का अतुल कुमार गोयल। आपके सामने इमेज है। देखिए रीअपॉइंट का करने का कारण क्या बताया गया कि पब्लिक सेक्टर बैंक में जो एमडी सीईओ हैं उनको रीअपॉइंट करके ये जो प्रोसेस चल रही है ना, उनको, इनका जो रिफॉर्म्स चल रहे हैं उनको कंटिन्यूटी बनाने के लिए कि कंटिन्यूटी बनी रहे, क्योंकि अगर रीशफल करेंगे, चेंज करेंगे तो थोड़ा सा जो है ना बदलाव उसमें ना दिक्कत आ जाएगी। तो इस समय जो है ना अपॉइंट किया गया। मैं एग्जांपल के तौर पे बता दूं, Atul Kumar Goyal MD CEO UCO bank के, और ऐसे ही A S Rajeev MD CEO Maharashtra bank के, और ऐसे ही और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो मैंने इंपॉर्टेंट वन ये दो लगे तो मैंने आपको डिस्कस कर लिया कि इनका नाम याद रखिएगा। चलिए इंपॉर्टेंट है। चलिए देखिए एक और question, who has been roped in as Delhi government.
Brand ambassador for the देश के मेंटोर, ये ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं देश के मेंटोर प्रोग्राम के। अब मैं देश के मेंटोर प्रोग्राम बताने से पहले बता ही देता हूँ कि ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया, ठीक है। आप इस समय सुन रहे होंगे सोनू सूद बहुत फेमस नाम हो चुके हैं, ठीक है, सोशल वर्क से संबंधित, ठीक है, हेल्प करने से संबंधित। तो इस समय जो है सोनू सूद को जो है दिल्ली सरकार के द्वारा देश के मेंटोर प्रोग्राम का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, ठीक है। अब देश के जो ये देश के मेंटोर प्रोग्राम है, ये एक तरीके से दिल्ली सरकार ने ये सोचा है कि अगर एजुकेटेड लोग, ठीक है, हेल्प करेंगे उन लोगों की जो अपना एजुकेशन नहीं ले पाते हैं पुअर बैकग्राउंड की वजह से, ठीक है, तो इस वजह से जो है एजुकेटेड लोग अगर सामने आएंगे तो वो उनको मेंटोर करेंगे तो फ़ायदा होगा। इस प्रोग्राम के ज़रिए, ठीक है, एक एजुकेटेड पर्सन को मेंटोर बनना पड़ेगा जो कि दो मिनिमम और मैक्सिमम में टेन इतने स्टूडेंट्स को जो है, ठीक है, मेंटोर कर सकते हैं, उनकी एजुकेशन से संबंधित उनकी हेल्प कर सकते हैं। और हाल फिलहाल में जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है आप देख ही सकते हैं इमेज, ठीक है, सोनू सूद को बनाया गया है, ठीक है। Obviously it's a great service, ठीक है, सर्विस का एक बहुत अच्छा मौका मिलेगा, ठीक है, सबकी मदद करने का, और इट्स वेरी मच रिक्वायर्ड। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, शेयर डेस्टिनी 2021, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये डिफेंस एक्सरसाइज जो है ये कहाँ पे होने वाली है, है ना, is scheduled to be held in which of the following, कहाँ पे होगी एक्सरसाइज? तो ये चाइना में होगी। अभी शेयर डेस्टिनी बीस इक्कीस है क्या, ये एक तरीके से मैं कह सकता हूँ कि ये मालाबार और इन सब का कंपटीशन ही समझ लीजिए। क्यों? क्योंकि देखिए आप समझते हैं कि चाइना, पाकिस्तान, थाईलैंड, मंगोलिया ये सब मिलके ये मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली चाइना में इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है। सेंट्रल हेनन प्रोविंस ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? चाइना में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। ये डिफेंस एक्सरसाइज चाइना में कब से कब तक होगी? छः सितंबर से लेके पंद्रह सितंबर होगी। इसका अनाउंसमेंट हो चुका है, तो इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन, ठीक है। हालांकि कहा गया है कि ये जो चार कंट्री हैं ये first multinational peace keeping live exercise ये जो करने वाले हैं, ठीक है, ये पीस कीपिंग होगी। डेफिनेटली हम भी चाहेंगे कि पीस कीपिंग ही हो। दूसरा, इसमें बहुत सारे ट्रूप्स जो है पार्टिसिपेट करने हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों से संबंधित। चलिए तो देखते हैं एक और क्वेश्चन, बस आप याद रखिएगा देश के नाम पूछे जाएँ तो चाइना, पाकिस्तान, थाईलैंड और मंगोलिया, और जो एक्सरसाइज होने वाली है कहाँ पे, किस डेट में और नाम क्या है, ठीक है, तीन चार चीज़ें याद रखिए। कौन सा ऐसा जेट है जिस पर हाल फिलहाल में, ठीक है, जो बैन लगा था उसे लिफ्ट किया गया। एग्जैक्टली क्वेश्चन तो ये पूछ रहा है कि डीजीसीआई ने दो से दो ढाई साल का जो बैन है किस पर से हटाया है, तो किस पर से हटाया है मैं आपको दिखाई देता हूँ, ठीक है। बोइंग 2737 पर ये बैन हटाया गया। अब मतलब इस बैन को लिफ्ट कर दिया गया डीजीसीए के द्वारा कि Boeing two C three two Boeing seven three seven maximum जो मैक्स एयरक्राफ्ट है उस पर जो बैन लगा हुआ था ढाई साल पुराना, अब वो हटा दिया गया। बैन लगा किस वजह था, ठीक है, बैन लगने के कारण ये थे कि क्रैशेज हुए थे कुछ, ठीक है। तेरह मार्च 2019 में एक क्रैश हुआ था यूथोपियन एयरलाइन 737 मैक्स प्लेन का, जिसमें 157 के आसपास लोगों की मृत्यु हुई थी। उससे एक और भी हुआ था उससे पहले जिसमें 180 लोगों की मृत्यु हुई, इस वजह से बैन लगाया गया, लेकिन अब इस बैन को लिफ्ट किया गया। रिसेंटली अनाउंस किया गया है, देखिए ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन का दिमाग में रखिएगा। अभी एग्जैक्टली अपॉइंटमेंट हुई नहीं है लेकिन अनाउंसमेंट हो गया, ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अब इसका आ जाएगा। कितने जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए अपॉइंट किए जा रहे हैं, तो नो, ठीक है, ये आप इधर वर्ड देख सकते हैं, a formal notification would be issued shortly, लेकिन फिर भी जो है ना हमें पता होना चाहिए कि हाँ भाई नो जजेस जो है सुप्रीम कोर्ट में अब जो है अपॉइंट होने वाले हैं। और कौन करेगा, ऑब्वियसली जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने उनका जो वारंट ऑफ अपॉइंटमेंट जो है उसे साइन कर दिया है। कुछ जजेस के नाम इसमें लिखे हुए हैं, ठीक है, जैसे वी वी नागरत्ना, ठीक है, और भी बहुत सारे जस्टिस बेला एम त्रिवेदी, सभी जो नौ जजेस हैं उनके नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। तो देखते हैं जब इनका प्रॉपर अपॉइंटमेंट हो जाएगा उसके बाद हम इसको ज़्यादा अच्छे से डिस्कस कर पाएंगे, लेकिन फिर भी एक बार आप नाम देख लीजिएगा, मे बी क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, मे बी स्पेसिफिक ऐसे ही क्वेश्चन आ जाए कि कितने जजेस का नोटिफिकेशन आया कि ये अपॉइंट हो सकते हैं, तो नो। चलिए इधर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ई श्रम पोर्टल जो है इसमें एक यूनिक कितने नंबर का, ठीक है, कोड लॉन्च हुआ है, ठीक है, डिजिट यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जो है यूएन कितने नंबर का मिलेगा, जो ई श्रम पोर्टल में हर एक व्यक्ति को जो मिलेगा वो कितने नंबर का होगा, तो वो बारह नंबर का होगा, ठीक है, इधर लिखा हुआ है। पहले हम ई श्रम पोर्टल ही देख लेते हैं कि, कि ये क्या है। देखिए ई श्रम पोर्टल ना जितने भी अनऑर्गेनाइज वर्कर्स हैं ना उनको सोशल सिक्योरिटीज प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ अनऑर्गेनाइज वर्कर को सोशल सिक्योरिटीज प्रोवाइड कराने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पोर्टल तैयार किया, ठीक है। इस पोर्टल के तहत उन्हें बहुत सारी फैसिलिटीज मिलने वाली है। एग्जाम्पल के तौर पे ये ई श्रम कार्ड जो है हर जगह एक्सेप्टेबल होगा, ठीक है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलेगी इसमें इन्हें, ठीक है, दो लाख का एक्सीडेंटल डेथ इंश्योरेंस है, परमानेंट डिसेबिलिटी का, ये सब चीज़ें हैं, और बाकी अन्य सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी इन्हें मिलने वाले हैं, ठीक है। और जो इसका ई श्रम पोर्टल का जो यूनिक आइडेंटिटी कोड होता है ना, तो वो बारह डिजिट का, वही आपसे क्वेश्चन में पूछा था, ठीक है, और ये हर एक जगह इंडिया में जो है एक्सेप्टेबल होगा डेफिनेटली। अच्छी बात है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो वर्कर है कोविड नाइन्टीन की वजह से इन्हें बहुत नुकसान हुआ है, तो उनके लिए इस, इस क्राइसिस के टाइम में हेल्पफुल होना चाहिए, वेलफेयर के लिए बहुत बेहतरीन चीज़, ठीक है। देखिए recently India and which country has signed agreement with mega crater mail connectivity project, तो ये मालदीव्स के साथ किस किया गया है। देखिए आप इधर देख सकते हैं मालदीव्स, ठीक है, के हेड जो है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, और ये कुछ इस तरीके दिखा रखा है, ठीक है। कनेक्टिविटी है, ये आज तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होगा मालदीव्स के लिए, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फंडिंग रहेगा इसमें 400 मिलियन यूएस डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत, और ग्रांट भी दे रही है इंडिया 100 मिलियन यूएस डॉलर का। तो मतलब ग्रांट अलग है और जो लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत जो है वो अलग है, और दोनों वैल्यू याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। जो लाइन ऑफ क्रेडिट है वो किसके द्वारा दिया जा रहा है? Exim export import bank of India के द्वारा दिया जा रहा है, ठीक है। और ये मैंने आपको बता ही दिया है कि ये अभी तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है मालदीव्स के लिए होने वाला है। इंडिया ने तो खैर ऐसे बहुत सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स कर रखे हैं, लेकिन मालदीव्स के लिए सबसे बड़ा है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, देखिए बहुत important, wrestling federation of India and who recently launch a quest for gold at Paris. देखिए अब ओलंपिक टोक्यो के तो हो गए, अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है कि पेरिस ओलंपिक 2024। अब उसके लिए ना रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने और कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा जो ना क्वेस्ट फॉर गोल्ड जो है ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है कि हम गोल्ड ला के रहेंगे, हम ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट करेंगे गोल्ड मिले, ठीक है। और ये किसने किया है? टाटा मोटर्स ने। कोई कहेगा सर ये क्या अभी हुआ है? नहीं, टाटा मोटर्स पहले से ही रेसलिंग में इन्वेस्ट करते आया है। टाटा मोटर्स ने जो ये शुरुआत करी थी बहुत पहले 2018 के आसपास कर दी थी, ठीक है। इनके हिसाब से ये जो सपोर्ट करते हैं वो योद्धा के नाम पे सपोर्ट करते हैं कि जो जहाँ जहाँ पे जिन जिन प्लेयर्स पे ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ठीक है, टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्म करने के लिए, वो पहले भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं, ठीक है। पिछले बहुत सालों में इन्होंने 40 से 50 मेडल जो है ना इंटरनेशनल कंपटीशन में जीते हैं, ठीक है, टाटा मोटर्स की, ठीक है, हेल्प से। तो डेफिनेटली अब और ज़्यादा फोकस रहेगा कि गोल्ड जीत पाएँ पेरिस ओलंपिक में, तो तब भी टाटा मोटर्स जो है इस पर फोकस कर रही है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टाटा मोटर्स। इससे पहले मैंने आपको एक यूपी वाला क्वेश्चन भी बताया था, तो वो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए आज के क्विक पॉइंट्स देखते हैं। नए डीजी आईटीबीपी के कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो संजय अरोड़ा, ठीक है। इंप्लीमेंटेशन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का किस सेकंड स्टेट ने किया है? तो सेकंड स्टेट है जिसने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी इंप्लीमेंट करी है, तो मध्य प्रदेश। कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने स्टार्ट किया है? ठीक है, 100 day of Sujalam campaign ministry of water power ने, ठीक है, इंपॉर्टेंट है तो क्वेश्चन आ सकता है। दोस्तों मैंने आपसे कल एक सवाल पूछा था, ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, एसएससी सीजीएल का सवाल था। इस सवाल का जवाब बताइएगा सारे के सारे। देखो इसका जो सवाल है रिद्धि शर्मा ने बहुत बेहतरीन बताया। ये सवाल क्या है? नेम द फर्स्ट एवर जज जिनको सुप्रीम कोर्ट में इम्पीच करने का, ठीक है, शुरुआत हुई थी, इंट्रोड्यूस करा था कि इम्पीचमेंट का, तो आंसर है जस्टिस रामास्वामी, ठीक है। और जो रिमूवल है इन सब के लिए एक पर्टिकुलर कंडीशन होती है इम्पीच करने के लिए, 50 मेंबर राज्यसभा लोकसभा में 100 मेंबर, आर्टिकल 124(4, ऐसा ही अगर हाई कोर्ट के जज का रिमूवल है तो 218, तो इम्पोर्टेंट है। जस्टिस रामस्वामी के लिए जो है ये इम्पीचमेंट जो है अभी तक हुआ है। आज का सवाल देखिए, आज का सवाल एसएससी सीजीएल का सवाल है, थोड़ा सा मुश्किल, ठीक है। फैक्चुअल होता है ना तो ज़्यादा मुश्किल होता है। सवाल ये है कि which of the following book is not written by Salman Rushdie, कौन सी किताब सलमान रुश्दी के द्वारा नहीं लिखी है। माने कि तीन जो किताब है सलमान रुश्दी की हैं, तो कमेंट बॉक्स पे कंप्लीट डिटेल में बताइएगा और इससे आपको बेनिफिट होगा अगर आप कंप्लीट डिटेल में बताएंगे तो ज़रूर कमेंट बॉक्स पे बताइए। और बाकी मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy आप ज़रूर सर्च करिएगा, ज्वाइन करिएगा सो that आपको PDF लिंक मिल सके। देखिए आप जैसे कंपाइलेशन करना चाहते हैं, आप रिवीजन करना चाहते हैं, तो आप Unacademy पे 10 AM पर एक क्लास होती है, उसमें वर्ल्ड अफेयर का ही कंपाइलेशन रिवीजन हो रहा है, तो आप ज़रूर देखिए। मेरा प्रोफाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा होगा। बाकी मैं आपको, ठीक है, एक लिंक भी बना के दे दूंगा, जो आपकी क्लास का लिंक होगा वो कमेंट बॉक्स पे डाल देता हूँ, टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप ज्वाइन करिएगा, फ्री क्लास है। बाकी कोर्सेज अवेलेबल है एसएससी में या फिर अपने किसी भी गोल में आप सिलेक्ट करिए, गेट क्लिक करिए, रेफर कोड लाइव अमन यूज़ करिए, ठीक है। चौबीस मंथ सिलेक्ट कर लीजिएगा। चौबीस मंथ में ना, क्योंकि सबसे ज़्यादा ऑफर अवेलेबल होते हैं, एक साल फ्री मिलता है, सबसे कम फीस होती है, नया बैच स्टार्ट हो रहा है, सारे टीचर्स अवेलेबल होंगे, इस रेफर कोड पे सब कुछ आपको अवेलेबल होने वाला है Unacademy. तो आप यूटिलाइज करिए refer code live Aman. Unacademy combat के लिए भी आप इसी रेफर कोड को यूज़ कर सकते हैं। आज चालीस क्वेश्चन का ये पेपर दीजिएगा, आज संडे को बारह बजे है, तो आप अटेम्प्ट करिए, अच्छा स्कॉलरशिप ले सकते हैं आप, ऐप पे ही होगा, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा सारे के सारे रेफर कोड यूज़ करके। तो फ्री टेस्ट सीरीज भी आपके लिए ऐप पर अवेलेबल है। So thanks a lot. Session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सुबह छः बजे वीडियो आपके वर्ल्ड अफेयर्स के वीडियो सेक्शन में आती है, ज़रूर देखा करो, रेगुलर देखा करो। Thanks a lot for watching.